शरीर में पित्त ज़्यादा होने की वजह से अपनी सहन शक्ति भी कम होती है। बहुत बार ऐसे हो जाता है कि छोटी-छोटी चीज़ों के लिए भी हमें गुस्सा आता है, टेंशन आता है और सहन शक्ति कम होने की वजह से छोटी-छोटी चीज़ों के लिए हम बार-बार कुछ न कुछ गुस्से से कहते रहते हैं। जैसे बुखार आ गया तो अट्ठानवे का नव्यानवे भी बुखार हो गया तो हम कहते हैं बाप रे मुझे तो इतना बुखार है, अभी अभी हॉस्पिटल में लेके जाओ, नहीं तो मेरी कोई शाश्वती नहीं, मैं जीवित रहूँगा या नहीं। तो ये जो नेचर बनता है, स्वभाव बनता है, वो भी पित्त दोष बढ़ने की वजह से बनता है। तो इसलिए छोटे-छोटे नुस्खे करके पित्त को ठीक रखा जाता है। ये स्वभाव जो बनता है पित्त का, तो पित्त बढ़ेगा तो भी नहीं चलेगा, अगर कम होगा तो भी नहीं चलेगा और बिगड़ेगा तो भी नहीं चलेगा। बिगड़ेगा तो रैशेस आना, बहुत सारी चीज़ें चालू होती है। और तभी फिर क्या होता है कि बॉइल्स आना, प्रिकली हीट है, तो ये सब पित्त बिगड़ने की वजह से होता है, इन्फेक्शन होता है। तो इसके लिए अपना उपटन जॉय लोशन है, गर्मी के सीज़न में आप उपटन जॉय लोशन से स्किन वॉश करें तो ये तकलीफ़ें आपको नहीं होगी। और जहाँ जहाँ आपको बॉइल्स रहते हैं वहाँ अगर कोकोनट ऑयल रात को लगाते हैं तो उससे भी बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। तो ये पित्त दोष <clears throat> आपका स्वभाव भी कंट्रोल करता है। पित्त बढ़ गया तो स्वभाव में गुस्सा बढ़ गया। पित्त ठीक है, आप फिट है और आप आनंदी है।